नमस्कार दोस्तों, सभी का स्वागत है मेरा चैनल AdmissionWala पर। और सभी को पता है कि MHT CET 2022 का एडमिशन प्रोसीजर अब शुरू हो चुका है, आप एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हो। इस वीडियो में हम जान लेंगे कि MHT CET के अंडर होने वाले एडमिशन प्रोसीजर में B BTech, B pharmacy, architecture, hotel management, catering technology और प्लानिंग जैसे कोर्सेज के पूर्ण एडमिशन सिस्टम क्या होगी, फॉर्म भरने से लेकर स्पॉट राउंड तक बीच-बीच में आपको क्या-क्या प्रोसेस कंप्लीट करनी है, पूरी जानकारी इस वीडियो में जुटाने की कोशिश करेंगे। एक ही वीडियो में हम पूरी इंफॉर्मेशन लेगी, तो पहले से मैं आपसे क्षमा याचना करता हूं कि वीडियो थोड़ा सा लंबा होने की पूरी पूरी संभावना है। तो चलिए वीडियो में करते हैं शुरुआत। और सबसे पहले हम जान लेंगे कि कौन सी भी किसी भी एडमिशन सिस्टम का एक महत्वपूर्ण पार्ट होता है और वो होता है रूल्स, उसके नियम। वो एडमिशन सिस्टम कौन से नियम के तहत होगी, और ये बहुत ज़रूरी है जानकारी सभी स्टूडेंट्स को होना। तो रूल्स और नियम जो है इस MHT CET के अंदर होने वाले एडमिशन प्रोसीजर के, वो सभी को पता है, वो ऑलरेडी आ चुके हैं। एडमिशन सिस्टम के अनुसार उनका इंफॉर्मेशन ब्रोशर, जिसे हम इस एडमिशन सिस्टम मतलब MHT CET की बात करें तो हम उसे इंफॉर्मेशन ब्रोशर कहते हैं। सभी नियमों का पता आपसे उसे आपको उसी से चलता है और उसी के इर्द गिर्द एडमिशन प्रोसीजर होती है। तो रूल्स पहले पब्लिश होते हैं और रूल्स कल परसों ही पब्लिश हुए थे, उसकी जानकारी मैंने पिछले वीडियो से आपको दी थी और आज नोटिफिकेशन भी उन्होंने निकाला है। आज से आप एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हो, सभी को पता है। दूसरा होता है कि एडमिशन का टाइम टेबल, जो नोटिफिकेशन आज आया है, जो कि पिछला वीडियो मैंने उस पर बनाया है, पूरा टाइम टेबल हमने उसमें डिस्कस किया कि कब कब क्या क्या होने वाला है। तो वो एडमिशन का टाइम टेबल या फिर नोटिफिकेशन इश्यू करता है cetcell, और उसी हिसाब से, उसी टाइमलाइन के हिसाब से आपके एडमिशन्स होते हैं। अभी तो फिलहाल सिर्फ ENGEENEERING का आया है, PHARMACY और बाकी के कोर्सेज का बहुत जल्द आ जाएगा। जैसे कि मैंने कहा, जैसा आएगा मैं आपको उसका नोटिफिकेशन या इसका इंटीमेशन देने की ज़रूर कोशिश करूंगा। तो दोस्तों, पहले तो आपने समझ लिया कि एडमिशन का नोटिफिकेशन उनके वेबसाइट पर आता है, उनका वेब पोर्टल शुरू होता है, वहाँ पर आता है। कई बार लोकल न्यूज़पेपर में भी देते हैं, वो न्यूज़पेपर में भी ये पब्लिश हो जाता है। तो उसी से हमें पता चलता है कि पूरी शुरुआत से लेकर कॉलेज शुरू होने तक की टाइमलाइन क्या होगी। और जैसे कि हमने बता, ये हमने इसका डिस्कशन हमने ऑलरेडी पिछले वीडियो में किया है कि इस साल के एडमिशन प्रोसीजर शुरू हो चुकी है। चलिए, हमने देखा रूल्स आ गए, उनका एक्टिविटी शेड्यूल भी आ गया। अब अगली स्टेप होगी ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म। एक महत्वपूर्ण स्टेज है दोस्तों, और बहुत सारे स्टूडेंट्स के मन में ये क्वेश्चंस होते हैं। डिटेल डिस्कशन हम यहाँ पर नहीं करेंगे, यहाँ पर जितनी ज़रूरत है उतनी हम, नहीं तो बहुत बड़ा हो जाएगा वीडियो। कि CET का एप्लीकेशन भरते समय जो उन्होंने गलतियाँ की थी, ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरते समय उसे दुरुस्त कर सकते, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरना है, पूरे डॉक्यूमेंट आपको स्कैन करने अच्छी तरह से और उसको अपलोड करना है, और अगर ज़रूरत पड़े तो पेमेंट भरना है। जिन्होंने MHT CET दी है उनको पेमेंट की ज़रूरत नहीं, बाकी लोगों को पेमेंट देना पड़ेगा।
चलिए दोस्तों, उसके बाद की प्रोसेस है स्क्रूटिनी। अब इस साल यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बदलाव ये हुआ है कि अब ई स्क्रूटिनी कैंसिल कर दी गई है और आप सिर्फ आपको फिजिकल स्क्रूटिनी मतलब एफसी जाना होगा, फैसिलिटेशन सेंटर आपको जाना होगा, वहाँ पर वो लोग आपको पूरी हेल्प करेंगे। अगर आपको फॉर्म भरना नहीं जम रहा है, कोई पता नहीं चल रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो आप सीधा सीधा सब डॉक्यूमेंट लेकर एफसी चले जाइए, फैसिलिटेशन सेंटर चले जाइएगा, आपके कौन से भी नज़दीकी कॉलेज होगा, सभी लगभग सभी इंजीनियरिंग कॉलेजेस एफसी का काम कर रहे हैं, तो आप वहाँ जाकर आपका फॉर्म भरने में वो लोग मदद करेंगे, आपके डॉक्यूमेंट स्कैन के लिए भी मदद करेंगे और आपका फॉर्म भरने में पूरी मदद करेंगे। तो डरने की या फिर ये करने की ज़रूरत नहीं, चिंता करने की ज़रूरत नहीं, आप वहाँ जाकर भी फॉर्म भर सकते हैं। एक बार आपने फॉर्म भर दिया, पेमेंट कर दिया, उसका प्रिंट निकालना है। प्रिंट निकालने के उसके साथ एक पूरा फोटोकॉपी का एक सेट आपको वहाँ पर अटैच करना है और ओरिजिनल साथ लेकर आपको एफसी में जाना है। एफसी आपके पूरे डॉक्यूमेंट वेरीफाई करेगी, कुछ प्रॉब्लम है तो आपको उसको सुधारने के लिए बोलेगी, फिर से आपको फॉर्म वो पूरा, जब तक एफसी सेंटर आपका फॉर्म कंप्लीट या फिर कंफर्म नहीं करता है तब तक आप उसमें आपको चाहिए वो आप बदलाव कर सकते हैं फॉर्म में, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। एक बार आपका एफसी ने फॉर्म कंफर्म कर दिया तो फिर उसके बाद आप आपके फॉर्म में चेंज नहीं कर पाओगे, तो एफसी की मदद से आप वो फॉर्म कंप्लीट कर सकते हैं। और एक बार कंप्लीट हो गया तो एफसी फिर फैसिलिटेशन सेंटर आपको रिसीप्ट कम एक्नॉलेजमेंट का पत्र देंगी, रिसिप्ट देगी, उस पर उनका स्टैंप होगा कौन से एफसी ने आपका फॉर्म कंप्लीट किया है। एक बार उनका स्टैंप आ गया, ये अगर रिसिप्ट कम एक्नॉलेजमेंट जनरेट हो गई तो समझो आपका फॉर्म कंप्लीट हो गया और आपका नाम आप हंड्रेड परसेंट मेरिट लिस्ट में आएगा। चलिए यहाँ तक आपको हो गया। आप अपने एडमिशन प्रोसीजर के ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म के एक महत्वपूर्ण स्टेप हमने यहाँ पर कंप्लीट कर दी है। तो अगली स्टेप फिर होगी provisional and final merit, मतलब मेरिट लिस्ट। यहाँ पर दोनों मेरिट लिस्ट हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आता है प्रोविजनल मेरिट। अब ये दो दो मेरिट लिस्ट क्यों लगाते हैं? तो पहले मेरिट लिस्ट प्रोविजनल लगाएंगे, उसके बाद प्रोविजनल मेरिट लिस्ट के बाद अगर कोई प्रॉब्लम है, किसी स्टूडेंट का डॉक्यूमेंट आता है, किसी का मार्क्स बढ़ता है, तो उतनी दिनों में जो भी एक्टिविटी होती है या फिर जो भी गलतियां होती है, एक मौका सुधारने का आपको प्रोविजनल मेरिट लिस्ट देती है, क्योंकि सभी एडमिशन सिस्टम का जो बेस है वो आपका फाइनल मेरिट है और मेरिट के हिसाब से फिर आपको एडमिशन आगे दिया जाता है। तो ये पक्का होना बहुत ज़रूरी होता है कि उसके बाद कोई बदलाव संभव नहीं होता, इसलिए एक पहले मौका आपको दिया जाता है कि प्रोविजनल मेरिट लिस्ट लगाई जाती है, उसमें कोई करेक्शन है तो ग्रीवेंस पीरियड में आप कर सकते हो। ग्रीवेंस पीरियड यानी आपको तकरार करने का एक मौका मिलेगा, वहाँ पर आप तकरार कर सकते हैं, आपका जो भी कुछ ग्रीवेंस है वो डाल सकते हैं, जो भी कुछ आपको अपडेट करना है वहाँ पर कर सकते हैं। और ये सब होने के बाद आपके वैलिड ग्रीवेंसेस को वो अप्रूव करेंगे, फिर उसके अनुसार चेंजेस होंगे और वो इफेक्ट होगा फाइनल मेरिट लिस्ट में। और एक बार फाइनल मेरिट लिस्ट आ गई तो फिर एडमिशन सिस्टम खत्म होने तक उसमें आप कोई संभव बदलाव संभव नहीं होगा और उसी मेरिट नंबर पर आपको एडमिशन के लिए जाना होगा।
तो यहाँ पर हमने प्रोविजनल और फाइनल मेरिट लिस्ट समझ ली, दोनों एक बार फाइनल मेरिट लिस्ट आ गए कि अगला रास्ता साफ हो जाता है एडमिशन सिस्टम का। एक सैंपल मैंने दिखाया पिछले साल का, ये कॉमन मेरिट लिस्ट है। इंडिविजुअल मेरिट लिस्ट आपके या फिर इंडिविजुअल मेरिट नंबर्स जो है आपके लॉगिन में आपको मिलते हैं, वहाँ पर सब आपको पता चलता है। ये जनरल स्टेट मेरिट नंबर है, यहाँ पर सभी स्टूडेंट्स का एक मेरिट लिस्ट होता है, वो भी लगता है। तो ये मैंने सैंपल आपको दिखाया। इंडिविजुअल देखना है तो प्रोविजनल मेरिट स्टेटस ऐसे इस प्रकार से देख सकते हैं। आपका आप ई एन डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है, तो आप आपका प्रोविजनल और फाइनल दोनों भी मेरिट स्टेटस आप यहाँ पर देख सकते हो। इस प्रकार का एक सैंपल मैंने आपको दिखाया कि ये आपको आपके साथ आगे होने वाला है। अगली महत्वपूर्ण स्टेप है सीट मैट्रिक्स। कौन से कॉलेज में कौन से कैटेगरी के लिए कितनी सीट्स है, ये इससे हमें पता चलेगा। सीट मैट्रिक्स से हमें पूरा पता चल जाएगा कि कितनी सीट्स है, पूरे सीट का बंटवारा एक पर्टिकुलर कॉलेज को एक पर्टिकुलर ब्रांच में कितनी सैंक्शन इनटेक यानी कितनी सीट्स है उनकी, उसमें से कितनी सीट जाएगी किसको, ये पूरा चित्र ये हमें स्पष्ट करता है। और फिर आप आगे की रणनीति इसके आधार पर आंक सकते हैं, क्योंकि आपको पता चल जाएगा कि इस कॉलेज में इतनी कैटेगरी के लिए, मेरे कैटेगरी के लिए इतनी जगह है, मेरा मेरिट नंबर इतना है, और उसके ऊपर के कॉलेज में इतनी जगह है। तो आप वो कैलकुलेट अगर जितने भी माइक्रो लेवल पर आप करना चाहते हो कर पाओगे। तो ये एक स्टेप होता है बीच में कि सीट मैट्रिक्स आपको दिया जाता है और उसी सीट मैट्रिक्स के इर्द गिर्द फिर आपका आगे का एडमिशन सिस्टम होगा, आपको पता चल जाएगा कैटेगरी वाइज पूरा यहाँ पर आपको सीट का बंटवारा मिल जाएगा। तो एक बार हमने सीट हमें मिल गई कि कौन सी सीट कितने, कौन सी कितने सीट्स है, तो फिर आपके लिए आगे का एक पड़ाव कंप्लीट हो जाता है। और एक बार ये पड़ाव कंप्लीट हो गया, एक सैंपल मैंने आपको दिखाया है कि कौन कौन से और कितने सीट्स यहाँ पर अवेलेबल होते हैं। चलिए सीट मैट्रिक्स आने के बाद अगला पड़ाव है ऑप्शन फॉर्म। ये बहुत ही क्रूशियल स्टेज है। ऑप्शन फॉर्म इस पूरे एडमिशन सिस्टम की एक बहुत ही क्रूशियल स्टेज, बहुत ही महत्वपूर्ण स्टेप। यहाँ पर गलती की कोई गुंजाइश नहीं होनी चाहिए। अगर यहाँ पर छोटी सी छोटी भी गलती आपने कर दी तो फिर पूरे एडमिशन सिस्टम में उसका मुआवजा, उसका परिणाम आपको भुगतना पड़ सकता है। इतनी मेहनत से आपने अंक कमाए हैं, इतनी मेहनत से आपने परसेंटाइल अर्न की है, तो उसे आप कृपया व्यर्थ ना जाने दिए जाए इस स्टेप में गलती करके, क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण स्टेप से आपको ऑप्शन फॉर्म भरना होता है। पहले समझ लो ऑप्शन फॉर्म क्या होता है, डिटेल डिस्कशन हम सेपरेट वीडियो में करेंगे, लेकिन यहाँ पर एक स्टेज होता है, आपको ऑप्शन फॉर्म भरना होता है। ऑप्शन फॉर्म भरने के बाद उसे आपको सबमिट भी करना होता है। ऑप्शन फॉर्म के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बात यह है कि आपको ऑप्शन फॉर्म भरते समय ऑप्शन यानी आपका सबसे चहीता कॉलेज और उसकी ब्रांच को आप सबसे ऊपर नंबर दे दीजिएगा।
और जैसे जैसे नीचे नीचे आएगा तो आपका उसका आपका जो आपकी प्रायोरिटी होगी वो कम कम होते जाएगी। मतलब सबसे जिस जहाँ पर आपको जाना ही जाना है वो आप फर्स्ट में डालोगे और फिर नीचे नीचे आप उसको लाओगे आपके प्रायोरिटी के हिसाब से। कम से कम एक और ज़्यादा से ज़्यादा 300 ऑप्शन आपको एक बार ऑप्शन फॉर्म भरते समय देना है। हर राउंड के लिए आपको अलग ऑप्शन फॉर्म भरना है। बहुत सारे स्टूडेंट्स गलतियां करते हैं, पहले राउंड में जो भरा हुआ ऑप्शन फॉर्म है उसको ही वैसे ही रखते हैं बेटरमेंट के लिए भी, गलत है, आपको नए ऑप्शन देने चाहिए और ये मौका आपको मिलता है। पूरी तरह से नया ऑप्शन फॉर्म हर राउंड के लिए आप भर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए, हमने देखा कि ऑप्शन फॉर्म हमें भरना है और उसे सबमिट भी करना है, कंफर्म भी करना है। सबमिट करने के साथ साथ आपको उसका आईडी पासवर्ड डालकर आपको उसे कंफर्म करना है इस प्रकार से। तो एक सैंपल मैंने आपको दिखाया कि जब आप लास्ट स्टेज में जाओगे तो बाकी का यहाँ पर आप शॉर्टलिस्ट कर सकते हो ऑप्शंस, उनको प्रेफरेंस दे सकते हो, मतलब कौन सा कॉलेज आपको चाहिए है उसको ऊपर, उसकी जो, जो चॉइस कोड है उसको ऊपर लेंगे, नहीं ऊपर नीचे यहाँ पर कर सकते हो। ऑप्शन फॉर्म की समरी देख सकते हो और यहाँ पे आपको कंफर्म करना है, तो लास्ट स्टेज में कंफर्म करना है। एक सिंपल प्रोसीजर मैंने आपको बताई। और फिर शुरू होता है कैप राउंड के खेल। तो पहले कैप राउंड में फिर आपको क्या क्या करना है हम थोड़ा सा ब्रीफ में जानकारी लेंगे। तो पहले कैप राउंड में हमने देखा कि हमने ऑप्शन फॉर्म भर दिया। ऑप्शन फॉर्म भरने के बाद आपका अलॉटमेंट ऑनलाइन आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे जैसे डेट आएगी उस डेट में आपका अलॉटमेंट होगा। अलॉटमेंट आप लॉगिन करके देखोगे या बाहर भी देखोगे, वहाँ पर आपका सी एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डाल के आप वहाँ भी देखेंगे, पता चल जाएगा कि आपको कौन सा ऑप्शन मिला है। जिनको भी पहला ऑप्शन मिलेगा, मतलब ऑप्शन फॉर्म में जो एक नंबर पर कॉलेज होगा वो लॉक हो जाएगा, यानी कि वो सेल्फ फ्रीज हो जाएगा, क्योंकि आपका सर्वोच्च ऑप्शन आपको मिला है, अब कोई आगे है ही नहीं, तो फिर जो चाहिए आपको वो मिल गया, तो फिर आगे जाने की कोई ज़रूरत नहीं है आपको, तो वो लॉक हो जाएगा। तो हमें ये भी ध्यान रखना है कि पहला ऑप्शन हम कौन सा डाल रहे हैं। अभी यहाँ पर थोड़ा सा प्रॉब्लम cetcell ने ये किया है कि जैसे कि हमने पहले डिस्कशन किया, रूल के हिसाब से ही एडमिशन प्रोसीजर होती है। रूल के बुक में, इंफॉर्मेशन ब्रोशर में एआरसी सेंटर बोला है, मतलब एआरसी की प्रोसेस जो है आपको वहां पर जाना होगा, ऐसा बोला है कि आपको एआरसी में जाना होगा। सेल्फ वेरिफिकेशन जो भी ऑटो फ्रीज और सेल्फ फ्रीज करेंगे उनको एआरसी जाना होगा, बेटरमेंट वालों को भी एआरसी जाना होगा और एआरसी प्रोसेस वहां पर जो सेल्फ एआरसी मतलब जो सीट एक्सेप्टेंस आपकी प्रोसीजर होती थी पहले ऑनलाइन, अब उन्होंने कहा था कि वो आपको एआरसी में जाकर करनी होगी। और जनरली एआरसी जो महाराष्ट्र के गवर्नमेंट कॉलेजेस है वो एआरसी करके काम करते थे पहले, जहाँ वहाँ जाकर आपको ये सीट एक्सेप्टेंस की प्रोसेस करनी होती थी। लेकिन आज जो उनका नोटिफिकेशन आ गया है उसमें उन्होंने सेल्फ एआरसी लिखा है, मतलब आपको ही एआरसी की प्रोसेस करनी है। तो अगर इसमें कुछ बदलाव होता है तो मैं उसके बारे में आपको ज़रूर बताऊंगा। फिलहाल हम नोटिफिकेशन के हिसाब से चलेंगे, यानी कि नोटिफिकेशन में जो आया है उसके हिसाब से मैं आपको बताऊंगा कि पहले आपको जब आप ऑप्शन फॉर्म भरोगे और आपका रिजल्ट पता चल जाएगा, तो आपको सेल्फ ईआरसी करना है, मतलब आपके लॉगिन से ही आपको सीट एक्सेप्ट करना है। सेल्फ वेरिफिकेशन होगा, पूरा आप वेरीफाई करोगे, आपने जो भरा हुआ डेटा है ओके है, आपको जो कॉलेज मिला है मतलब कैटेगरी से मिला है तो मुझे पता है मेरी कैटेगरी वही है, मेरे पास caste, caste validity, non creamy layer, जो जो मुझे चाहिए वो सब चीज़ें हैं और ये मैं सीट एक्सेप्ट कर सकता हूँ। ये सब आप करोगे, सीट एक्सेप्ट करोगे और फिर वो सीट एक्सेप्टेंस फ़ी जो है वो वन थाउजेंड रुपीज़ वो भी भरोगे और फिर आप जाओगे कॉलेज में रिपोर्टिंग के लिए। तो ये सेल्फ एआरसी हो गया, मतलब आपके लॉगिन से ही सब काम होने वाला है। फिलहाल ये परिस्थिति है। अगर इंफॉर्मेशन ब्रोशर के अनुसार बदलाव सिस्टम में होता है तो ज़रूर मैं उसके बारे में सेपरेट वीडियो के द्वारा आपको ज़रूर आगाह करूंगा। तो चलिए, ऑटो फ्रीज और सेल्फ फ्रीज वाले और बेटरमेंट वाले एआरसी प्रोसेस करेंगे, मतलब वो लॉगिन करेंगे, सीट एक्सेप्ट करेंगे, वन थाउजेंड रुपीज़ भरेंगे। जो ऑटो फ्रीज हो गए उनको तो कोई चांस ही नहीं है, सीट एक्सेप्ट करना है उनको और कॉलेज को रिपोर्टिंग में जाना है। अगर उन्होंने सीट नहीं ली तो अगले राउंड के लिए पूरे सिस्टम से वो बाहर हो जाएंगे। सेल्फ फ्रीज वाले सेल्फ फ्रीज कर सकते हैं और फिर कॉलेज में रिपोर्टिंग कर सकते हैं। बेटरमेंट वाले आ, सीट एक्सेप्ट करते हैं लेकिन फ्रीज नहीं करते हैं, वो वन थाउजेंड रुपीज़ भरेंगे और फिर अगले राउंड के लिए चले जाएंगे। ऑटो फ्रीज और सेल्फ फ्रीज वाले कॉलेज में जाएंगे, रिपोर्टिंग, कॉलेज रिपोर्टिंग यानी कॉलेज में जाकर फीस और डॉक्यूमेंट सबमिट करके एडमिशन ले लेंगे। अगले सिस्टम का उनका कोई, अगले ADMISSION PROCESS का उनका कोई लेना देना नहीं है, वो बाहर हो जाएंगे। चलिए, पहले राउंड हमने देख लिया, अब दूसरे राउंड की तरफ मुड़ते हैं। दूसरे राउंड में क्या होगा कि पहले आपको सीट मैट्रिक्स आएगा दूसरे राउंड के लिए, मतलब पहले राउंड के बाद जितनी जगह खाली है वो आपको उस सीट मैट्रिक्स में पता चल जाएगी। उसके बाद फिर से वही ऑप्शन फॉर्म भरना है आपको। आप सेकंड राउंड के लिए पूरा का पूरा नया ऑप्शन फॉर्म भर सकते हो या फिर जो फर्स्ट राउंड में आपने भरा था उसको आप एडिट कर सकते हो। बेटरमेंट वाले सिर्फ और सिर्फ बेटर ऑप्शन देंगे। मैं बार-बार हर साल यही कहता हूं कि कभी भी ऐसी परिस्थिति निर्माण नहीं होनी चाहिए कि तुम्हें दूसरे राउंड में जो मिला हुआ कॉलेज है उससे अच्छा तो पहले राउंड का ही था। ये अगर होता है तो इसका मतलब ये है कि आपने बहुत बड़ी गलती कर दी है। बेटरमेंट वाले के लिए सेकंड राउंड का ऑप्शन फॉर्म ये बेटरमेंट का ऑप्शन फॉर्म होगा और पहले जो आपके हाथ में कॉलेज है उससे बेटर ही ऑप्शन उसमें आने चाहिए। उसका भी अलॉटमेंट होगा, ऑनलाइन आप जाकर देख पाओगे। जैसे कि पहले राउंड की प्रोसेस है, पहला ऑप्शन लॉक होगा, आपको सीट एक्सेप्ट करनी होगी, एआरसी प्रोसेस आपको करनी होगी, मतलब आपके लॉगिन से आपको सीट एक्सेप्ट करनी होगी और कॉलेज में जाकर एडमिशन लेना होगा। जो लोग यहाँ पर भी सेल्फ रीच करेंगे वो लोग भी एडमिशन के लिए जाएंगे। बेटरमेंट वाले और एक बेटरमेंट के लिए जा सकते हैं। चलिए, दूसरे राउंड का भी हमने देखा। बेस्ट स्ट्रैटेजी की अगर हमने बात की तो पहले राउंड में एक अच्छा ऑप्शन हाथ में रखकर दूसरे राउंड में और एक बेटर कॉलेज लेने की कोशिश करना है और तीसरे राउंड में और एक बेटर ऑप्शन हासिल करके आपको वहाँ एडमिशन के लिए जाना, ये बेस्ट स्ट्रैटेजी है मेरे हिसाब से।
चलिए तीसरे राउंड की तरफ हम मुड़ते हैं। दोस्तों तीसरे राउंड में सेम होता है। तीसरे राउंड के लिए सीट मैट्रिक्स आएगा, मतलब कितनी जगह है तीसरे राउंड के लिए पता होगी आपको। उसके बाद ऑप्शन फॉर्म होगा, आप फिर से नया ऑप्शन फॉर्म भर सकते हैं। बेटरमेंट वाले सिर्फ बेटर और बेटर ही ऑप्शन देंगे, पिछले, आ, पिछला जो कॉलेज उनके हाथ में है उससे बेटर ऑप्शन वो देंगे। सेम उसी प्रकार से होता है, ऑनलाइन आपको अलॉटमेंट देखा जाएगा। और तीसरे राउंड में क्या होगा, पहला क्या सभी ऑप्शन लॉक हो जाएंगे। इसमें इसमें मैंने पहला लिखा है, लेकिन सॉरी तीसरा राउंड ये आखिरी राउंड है, तो यहाँ पर जो भी कॉलेज मिलेगा, मतलब जिनको पहला मिला वो भी लॉक हो जाएगा, जिनको तीसरा चौथा, जिनको बेटरमेंट हुई जो लास्ट उनका बेटरमेंट का कॉलेज होगा वो लॉक हो जाएगा। तो सभी फ्रीज हो जाएंगे इस राउंड में, जो भी जिसको जो भी मिलेगा। जिनको पहली बार कॉलेज मिला है वो ईआरसी की प्रोसेस करेंगे, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करेंगे, सीट एक्सेप्टेंस फी भरेंगे। जिन्होंने इसके पहले ही प्रोसेस की है, मतलब सीट एक्सेप्ट किया है, सीट एक्सेप्टेंस फी भरी है, वो लोग सीधा सीधा थर्ड राउंड में जो कॉलेज मिला है वहां जाकर आपको एडमिशन कंफर्म करना है। इतनी सिंपल ये प्रोसीजर है। चलिए हो गया कॉलेज रिपोर्टिंग। अब ये कॉलेज रिपोर्टिंग, कॉलेज रिपोर्टिंग बहुत बार हमने सुना है। एक्चुअली कॉलेज रिपोर्टिंग क्या होता है, तो कॉलेज रिपोर्टिंग यानी कि आपको कॉलेज में तय समय सीमा में जाना है, जो शेड्यूल होगा उसके अंदर आपको कॉलेज में जाना है, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट और उस कॉलेज की जो फीस है आपको सबमिट करनी है और आपका एडमिशन एक्चुअली वहाँ पर कंफर्म करना है। इसको हम कॉलेज रिपोर्टिंग प्रोसीजर कहते हैं। वो थोड़ा डिटेल में इस स्लाइड पे हम समझने की कोशिश करेंगे। कॉलेज वाइज थोड़ा सा अलग होगा, लेकिन कॉमन सिस्टम में आपको समझने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि हर कॉलेज में एक एडमिशन सेंटर होता है, उस सेंटर में आपको जाना है। हर कॉलेज का अपना फॉर्म होता है, कोई ऑनलाइन भरेगा, कोई आपको प्रिंट निकाल के देगा, कोई डाउनलोड करने के लिए बोलेगा, लेकिन फॉर्म उनका भरना है आपको। फीस है कॉलेज की, हर कॉलेज की उनकी सिस्टम अलग, कोई कैश, कैश तो ज़्यादा नहीं बोलेंगे, कोई ट्रांसफर करने के लिए बोलेगा, कोई डीडी बोलेगा, जिस प्रकार से भी वो प्रोवाइड करेंगे आपको फीस सबमिट करनी है। फीस की रिसीप्ट वो आपको दे देंगे, डॉक्यूमेंट आपको सबमिट करने हैं, वहाँ पर डॉक्यूमेंट सबमिट करने के लिए भी कोई लोग होंगे एडमिशन सेंटर में, सभी लोग आपको इन्फॉर्मेशन देंगे, वो सब आपकी केयर करेंगे और फिर रिसिप्ट आपको दे देंगे, एडमिशन लेटर भी आपको दे देंगे, जो इस प्रोसेस में पूरे उनको एडमिशन का डेटा एंटर करना पड़ता है cetcell के साइट पर और उस, उसी साइट से जनरेट हुआ होगा एडमिशन लेटर आपको देंगे। कुछ कॉलेजेस में बाकी की प्रोसेस भी आपको उसी समय कर लेंगे, यानी कि आई कार्ड भी देंगे, कोई लाइब्रेरी कार्ड भी देता है, कोई ऑनलाइन डेटा आपको एमआईएस में भराता है, तो ये प्रोसेस चलती रहेगी। लेकिन एक ब्रीफ इंफॉर्मेशन, एक जनरली ऐसे ऐसे स्टेजेस में आपका एडमिशन होता है, एडमिशन प्रोसेस यानी कि कॉलेज रिपोर्टिंग होती है, ये भी हमने इस वीडियो में देख लिया। अब चलते हैं स्पॉट राउंड की तरफ। तीन राउंड होने के बाद तो तीसरे राउंड की शुरुआत में ही लगभग आपका कॉलेज शुरू होता है, और जो बच्चे जिन्होंने सेल्फ रीच किया है, ऑटो फ्रीज हुआ है, वो तो कॉलेज शुरू कर देते हैं उनका। लेकिन इसी दरमियान क्या होता है, आखिर आखिर में स्पॉट राउंड शुरू हो जाते हैं। स्पॉट राउंड के लिए भी गवर्नमेंट पहले आपको पूरे महाराष्ट्र के पूरे जितने भी कॉलेजेस इसमें इस सिस्टम में शामिल है उनका आपको सीट मैट्रिक्स दे देंगे कि सारे राउंड मतलब तीन राउंड होने के बाद कौन से कॉलेज में कितनी सीट्स खाली आपको पता चल जाएगा।
और ये सीट फाइनल नहीं होती है क्योंकि जैसे जैसे स्टूडेंट की मूवमेंट होती है ये सीट बदलते रहते, बहुत सारे स्टूडेंट्स कैंसिल करते हैं एडमिशन, इधर उधर जाते। अगर साइमल्टेनियसली जोसा की सिस्टम चालू है तो बहुत सारे स्टूडेंट्स का मूवमेंट वहाँ पर भी होता है, तो बहुत सारी जगह खाली होती है। तो जो स्पॉट राउंड अच्छी तरह से खेलेगा वो ज़रूर अच्छे से अच्छा कॉलेज पाएगा, ये मेरा एक्सपीरियंस है। अभी हम देखते हैं कि इसकी प्रोसीजर कैसे होती है। सीट मैट्रिक्स आएगा, पता चल जाएगा आपको, नोटिस लगाएगा। कॉलेज क्या करते हैं नोटिस बोर्ड पर उनके, या फिर ज़्यादा से ज़्यादा कॉलेज उनके वेबसाइट पर लगा देंगे कि हमारा इतनी इतनी करंट वैकेंसी है, इतनी इतनी, और ये इस, इस डेट को हमारा स्पॉट राउंड है, तो आप आ सकते हैं। मतलब स्टूडेंट अगर चाहे तो उस कॉलेज को और स्पॉट राउंड आयोजित करेंगे, वहाँ पर जाएंगे, वो मेरिट के अनुसार स्टूडेंट को बोलेंगे। बहुत सारे कॉलेजेस कैसे करते हैं कि आज सुबह 9 से लेकर 10 बजे तक मेरिट नंबर 1 से लेकर 1000 तक आए, बाद में 1001 से लेकर 2000, ऐसे स्लॉट में भी बुलाते हैं। आप स्लॉट में भी जा सकते हो, पता चल जाएगा आपको कितनी वैकेंसी। अगर आप वहाँ पर गए और अगर वैकेंसी रही तो आपको कॉलेज तुरंत मिल जाता है। और इसके लिए कौन पात्र होंगे, तो जिन्होंने registration किया है cetcell के साइट पर, वो सभी लोग इसमें एलिजिबल होते हैं। मतलब आपने एडमिशन लेकर रखा है तो भी आप एलिजिबल हो। एडमिशन लेटर सिर्फ आपको आपके साथ में रखना होगा। एडमिशन लेटर के साथ आप वहाँ जा सकते हैं, जेरोक्स लेकर डॉक्यूमेंट के, वह एडमिशन लेने के वक्त आप जो पुराना वाला है ऑनलाइन कैंसिल कर सकते हैं, नया कंफर्म कर सकते हैं। फिर आप पुराने कॉलेज में जा सकते हैं, वहाँ पे आपका कैंसिलेशन का रिसिप्ट दे सकते हैं, वहाँ का एडमिशन फिजिकल कैंसिल कर सकते हैं, डॉक्यूमेंट और फीस कलेक्ट कर सकते हैं। नए कॉलेज में आपको डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करना है, नए कॉलेज पहले आपसे फ़ी ले लेगा तो वो उतना आपको आर्थिक भार आपको सहन वहाँ पे करना होगा। और उसी दिन ये सारा एक ही दिन का खेल होता है, स्पॉट राउंड एक ही दिन में आयोजित हो जाएंगे और एक ही दिन में ख़त्म हो जाएंगे। तो यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट्स को अच्छा मौका एक होता है एक अच्छा कॉलेज पाने का। और जैसे जैसे आएगा, जैसे जैसे एडमिशन सिस्टम आगे जाएगी, तो पूरे स्टेजेस पर मैं एक सेपरेट सेपरेट वीडियो को द्वारा, जहाँ पे छोटी छोटी बातें होती है, जहाँ पे छोटी छोटी बातें हमारे नुकसान करती है, और क्लियर कट मेरा अगर मगर ऐसा कुछ नहीं होता है, जो है वो है, ये नियम है और इसके अनुसार ही होगा। मैं क्लियर कट स्टूडेंट्स को बताता हूँ, इससे कि स्टूडेंट्स का नुकसान भी ना हो, उन्हें कन्फ्यूजन भी ना हो। ये भी मेरा एक आ, हमेशा प्रयास रहता है कि स्टूडेंट्स को क्लियर इन्फॉर्मेशन पहुँचे। दूसरा है कि बहुत से बार आपने सुना होगा कि कट ऑफ डेट, किसी भी एडमिशन सिस्टम के लिए कट ऑफ डेट होती है। कट ऑफ डेट यानी कि एडमिशन प्रोसेस की आखिरी डेट, उसके बाद कोई भी एडमिशन संभव नहीं होगा, इसको हम कट ऑफ डेट कहते हैं। इस साल के हर एक कोर्सेज की कट ऑफ डेट होगी। और आप ENGEENEERING की हमने जो इसके पहले वीडियो देखा उसमें भी कट ऑफ डेट का जिक्र आया है, मैंने बताया था कि कट ऑफ डेट क्या होगी। आ, उसकी परिस्थिति अनुसार उसको इसमें थोड़ा सा चेंज हो सकता है, कट ऑफ डेट थोड़ी सी बढ़ सकती है, तो फिर स्पॉट राउंड भी थोड़े से आगे जा सकते हैं। जैसे जैसे शेड्यूल आगे जाएगा, जैसे मैंने कहा हर एक स्टेप पर मैं आपके साथ रहूँगा, आपको हर एक स्टेप में हर एक एक्टिविटी के समय उसकी बारीक बारीक बातें जो हमारी, जो हमें समझना चाहिए, जो हमें आनी चाहिए, जो हमें समझनी चाहिए, जो हमें करनी चाहिए, मैं ज़रूर बताने की कोशिश करूंगा। और जैसे कि मैंने लास्ट स्क्रीन में दिखा है, मेरा चैनल सब्सक्राइब करने की कोई ज़रूरत नहीं है।
क्योंकि ये चैनल इसी प्रकार का है। एडमिशन सिस्टम तक आप मेरे साथ रहिए। आपको अगर लगता है कि ठीक है, इन्फॉर्मेशन अच्छी है तो आप शेयर कर सकते हो। बिल्कुल लाइक करने की भी ज़रूरत नहीं है। आपको मन में अगर कोई क्वेश्चन है तो पूछिएगा मुझे कमेंट्स बॉक्स में, मैं ज़रूर उसके कोशिश करूँगा जवाब देने की। रुकते यहाँ पर, फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।